जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ती हैं, फ़ैन से काम नहीं चलता और एयर कंडीशनर काफ़ी महँगा हो जाता है। ऐसे में Air Cooler एक बेस्ट ऑप्शन है इन दोनों के बीच में। और इंडियन मिडिल क्लास फैमिलीज़ की मैं बात करूँ तो उनके लिए तो ये बढ़िया ही ऑप्शन है, क्योंकि पहले तो जब आप इसको परचेज़ करेंगे, बाय करेंगे तो ये एयर कंडीशनर के मुकाबले काफ़ी कम कॉस्ट में मिल जाता है। दूसरा, इसकी जो रनिंग कॉस्ट है, यानी कि जो बिजली का बिल आपका आएगा इसको यूज़ करने के बाद, वो एयर कंडीशनर के मुकाबले काफ़ी कम आता है और फ्रेश एयर तो ये प्रोवाइड करता ही है। तो ऐसे में जो इंडियन मिडिल क्लास फैमिलीज़ हैं उनके लिए Air Cooler एक बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन हमें आज की डेट में ये नहीं पता कि कौन सा Air Cooler खरीदें। जब हम मार्केट में जाते हैं तो काफ़ी सारे नाम सुनने में आते हैं, ये डेजर्ट Air Cooler है, ये टावर Air Cooler है, ये विंडो Air Cooler है। उसके अलावा इनके वाटर टैंक की कैपेसिटी काफ़ी सारी होती है, इनके फीचर्स काफ़ी अलग अलग होते हैं, प्राइस गैप काफ़ी ज़्यादा होता है। अब ऐसे में जो दुकानदार है वो क्या करता है, उसको जिस प्रोडक्ट पे मार्जिन ज़्यादा पड़ रहा है वो प्रोडक्ट वो आपको चिपका देगा, उसको फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी रिक्वायरमेंट पूरी होती है या नहीं। इसलिए आज मैं ये video बना रहा हूँ। इस video में मैं आपको कुछ टॉप मॉडल्स दिखाऊंगा टॉप ब्रांड्स की तरफ से। उन एयर कूलर्स के फीचर्स हम आपस में कंपेयर करेंगे, उनके बीच का प्राइस गैप देखेंगे कि उनके बीच में प्राइस डिफरेंस इतना ज़्यादा क्यों है, कौन कौन से एयर कूलर्स अलग अलग टाइप के मार्केट में अवेलेबल हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, मैं कुछ आपको ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो Air Cooler खरीदते समय आपको ध्यान में रखने होते हैं। आप में से कुछ लोग ऑनलाइन नहीं खरीदना चाहते होंगे, ऑफलाइन खरीदना चाहते होंगे अपने घर के आसपास, लेकिन ये पॉइंट्स आप ज़रूर सुन के जाइएगा क्योंकि आपको Air Cooler खरीदने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कितने डिफरेंट टाइप्स के एयर कूलर्स होते हैं। प्राइमरीली दो टाइप के ही एयर कूलर्स होते हैं। एक आपने सुने होंगे डेजर्ट एयर कूलर्स, जो कि काफ़ी बड़े होते हैं साइज में और ये बड़ी जगहों के लिए होते हैं। मान लीजिए आपका काफ़ी बड़ा रूम है या हॉल की हम बात करें या ऐसी जो भी जगह होती है जहां पर स्पेस काफ़ी ज़्यादा होता है, वहां पर हम डेजर्ट Air Cooler का यूज़ करते हैं। उसके बाद आ जाते हैं Personal air coolers. इनके अंदर तीन डिफरेंट टाइप के एयर कूलर्स आपको सुनने को मिलेंगे। एक तो नॉर्मल Personal air coolers होते हैं जो कि डेजर्ट Air Cooler जैसे ही होते हैं, लेकिन साइज में काफ़ी ज़्यादा छोटे होते हैं। इसके बाद टावर एयर कूलर्स आपको सुनने में आए होंगे, ये काफ़ी बढ़िया होते हैं। मान लीजिए आपके जहां पर आप लगाना चाह रहे हैं कूलर, वहां पर आपकी स्पेस काफ़ी कम है, तो ये टावर की शेप में होते हैं, काफ़ी कम जगह घेरते हैं, तो ये Personal Air Cooler की कैटेगरी में आते हैं। इसके बाद तीसरे आ जाते हैं विंडो एयर कूलर्स। जैसा कि आप इनके साइज से देख सकते हैं ये काफ़ी छोटे होते हैं, इनमें कैस्टर व्हील्स नहीं होता और इनके लिए आपको ट्रॉली की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये अलग अलग टाइप के एयर कूलर्स होते हैं और इनमें से कौन सा टाइप आपके लिए सही है वो पता करना पड़ेगा आपको खुद को आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। ऐसा नहीं है कि आप बड़े कमरे के लिए छोटा Air Cooler ले लेंगे, क्योंकि अगर आप ले भी लेंगे तो कोई फायदा नहीं होने वाला, आपका कमरा ठंडा हो ही नहीं पाएगा। और आप ये भी मत सोचिएगा कि छोटा कमरा हो चाहे बड़ा कमरा हो, मैं बड़ा Air Cooler ले लेता हूं वो सबका काम कर देगा, ऐसा भी नहीं है। अगर आप छोटे कमरे में बड़ा Air Cooler लगाएंगे तो वहां पर ह्यूमिडिटी काफी ज्यादा हो जाएगी। तो सबसे पहले आप देखिए कि आपके रूम के साइज के हिसाब से जहां पर आप यूज करना चाहते हैं वहां कौन सा Air Cooler सबसे सही रहेगा।
जो डेजर्ट Air Cooler होते हैं वो काफ़ी बड़ी स्पेसिस में यूज़ होते हैं और ज़्यादातर वो ड्राई रीजन में यूज़ होते हैं। और जो Personal Air Cooler होते हैं वो एक या दो लोग मैक्सिमम इनके लिए यूज़ होते हैं। अगर ज़्यादा बड़ा एरिया है और ज़्यादा लोग हैं तो आप डेजर्ट Air Cooler कंसीडर कीजिए। और जो Personal Air Coolers होते हैं ये ह्यूमिड वाला जो एरिया होता है वहाँ पर ज़्यादा यूज़ होते हैं। टाइप्स के बाद बात कर लेते हैं कौन से वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो Air Cooler खरीदते समय आपको ध्यान में रखने होते हैं। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है वो है बॉडी मटेरियल, यानी कि जो Air Cooler आप खरीद रहे हैं उसकी बॉडी का मटेरियल कैसा है। एक तो आपको पता ही होगा कि पहले स्टील के कूलर्स आते थे, लेकिन इस video में हम सिर्फ प्लास्टिक कूलर्स की बात कर रहे हैं जो आजकल काफ़ी पॉपुलर हैं, और इसमें भी अलग-अलग डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। और वो आपको तभी पता चलेगा जब आप खुद उस Air Cooler को अच्छे से समझेंगे, उसकी बॉडी को देखेंगे, क्योंकि इसमें भी डिफरेंट टाइप्स होते हैं। तो हमेशा बॉडी मटेरियल देखिए। अगर आप ऑनलाइन खरीद रहे हैं तो डेफिनेटली रिव्यूज चेक कीजिए कस्टमर्स के। अगर आप ऑफलाइन खरीद रहे हैं तो इससे बढ़िया बात कुछ है ही नहीं, आप शोरूम में जाएंगे, कहीं भी जाएंगे, वहां पर सबकी बॉडी अपने हिसाब से चेक कीजिए। इसके बाद आपको देखना होता है जो Air Coolers हैं उनमें किस तरीके के कूलिंग पैड का यूज किया गया है। कूलिंग पैड का मतलब होता है कि जो पानी उनमें गिरता है तो वो पानी किस पर गिर रहा है। तो आपने देखा होगा पुराने जो कूलर्स होते थे उसमें घास का यूज होता था, उसको इंग्लिश में बोलते हैं वुड वूल। आजकल जो नए Air Coolers मार्केट में दिखने को मिलते हैं उनमें honeycomb स्ट्रक्चर एक होता है, उसका यूज होता है। दोनों में से बढ़िया कौन सा है? बढ़िया है honeycomb स्ट्रक्चर, लेकिन इसका ड्रॉबैक क्या है, ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है। जो वुड वूल है वो थोड़ा सा सस्ता पड़ता है, लेकिन आप सस्ते के चक्कर में मत जाइए क्योंकि वो सस्ता बेशक पड़ता है लेकिन उसमें मेंटेनेंस काफी ज्यादा है और वो इतना ज्यादा ड्यूरेबल भी नहीं है और उसकी एफिशिएंसी भी काफी कम है। जो ये, आ, दूसरा मैं honeycomb वाला स्ट्रक्चर आपको बता रहा हूं, इसमें बेशक ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है लेकिन इसकी जो एफिशिएंसी है वो काफी ज्यादा है, ड्यूरेबल है और इसकी मेंटेनेंस भी काफी कम है। इसके बाद आपको ध्यान में रखना है कि आपका जो Air Cooler है वो कितनी पावर कंज्यूम कर रहा है। ये दो चीजों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, अगर ये कम पावर कंज्यूम करेगा तो आपका बिजली का बिल कम आएगा। तो हमेशा देखिए कि उसकी पावर कंजम्पशन कितनी है। मार्केट में जो Air Cooler आप लेने जाएंगे आजकल वो आपको 100 वॉट से लेके और मैक्सिमम 200 वॉट, 250 वॉट, 300 वॉट तक के Air Cooler आपको मिल जाएंगे। तो कम से कम वॉटेज वाला अगर आप लेंगे तो बिजली का बिल कम आएगा। दूसरा फायदा आपको ये होगा कि अगर वो कम वॉटेज वाला है तो वो आपका इन्वर्टर पर भी चल जाएगा। तो ये इसका चौथा पॉइंट है, आपका जो Air Cooler है वो इन्वर्टर कंपेटेबल होना चाहिए और पावर कंजम्पशन उसकी कम से कम होनी चाहिए। नेक्स्ट इसमें आपको देखना होता है कि वाटर टैंक की कैपेसिटी कितनी है, और ये डिपेंड करता है कि आप कितने बड़े रूम के लिए इसको यूज कर रहे हैं। तो इसमें अगर आपका छोटा रूम है तो कम वाटर टैंक कैपेसिटी वाला Air Cooler भी चल जाएगा, लेकिन अगर बड़ा रूम है तो वहां पर आपको ज्यादा वाटर टैंक कैपेसिटी वाला Air Cooler चाहिए। मार्केट में कौन सा अवेलेबल है? मार्केट में आपको 10 लीटर से लेके 100 लीटर से भी ज्यादा के Air Cooler मिल जाएंगे वाटर टैंक वाले। तो वाटर टैंक की कैपेसिटी आपको अपने रूम के साइज के हिसाब से डिसाइड करनी पड़ेगी। इसके साथ आप ये भी देख सकते हैं कि उसमें वाटर लेवल इंडिकेटर है या नहीं, यानी कि आप टैंक में पानी भर रहे हैं, आपको कैसे पता लगेगा कि टैंक फुल हो गया है? तो वो वाटर लेवल इंडिकेटर होता है, वो इसमें होना चाहिए। इसी के साथ आप ये भी देख सकते हैं कि इसमें आइस चेम्बर है या नहीं। तो आजकल जितने एयर कूलर्स मार्केट में अवेलेबल हैं उनमें अलग से एक कंपार्टमेंट दे दिया जाता है जिसमें आप आइस डाल सकते हैं। इससे फ़ायदा क्या होता है, जो कूलर के अंदर का पानी है वो थोड़ा ज़्यादा ठंडा हो जाता है और आपको कूलिंग काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो आइस चेम्बर भी आप ध्यान में रख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है वो है ऑटोमेटिक स्विंग। तो आपने एयर कूलर के फ्रंट साइड में देखा होगा जाली लगी होती है, ऊपर से नीचे की तरफ भी आ रही है और साइडवेज भी जा रही होती हैं। तो जो ऊपर से नीचे की तरफ आ रही हैं उनको वर्टिकल प्लेट्स बोलते हैं और जो साइडवेज जा रही होती हैं उनको आप हॉरिजॉन्टल प्लेट्स बोल सकते हैं। और मार्केट में जो एयर कूलर्स अवेलेबल हैं उनमें आपको ऑटोमेटिक स्विंग का फीचर मिल जाता है, यानी कि आप जहां पर बैठे हैं आपको उन्हें अपने हिसाब से अपनी तरफ मोड़ने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक स्विंग में वो अपने आप ऐसे घूमती रहती हैं। साइड वर्टिकल वाली जो होती है वो घूमती है, हॉरिजॉन्टल वाली नहीं मिलेंगी आपको। तो जो वर्टिकल वाली ऐसे घूमती रहती हैं तो उससे पूरे रूम में हवा लगती रहती है। तो ये फीचर आपको ध्यान में रखना होता है। और इसके बाद आपको ध्यान में रखना होता है कि क्या इनमें कास्टर व्हील्स भी आपको मिल रहे हैं। कास्टर व्हील्स वो छोटे छोटे टायर होते हैं जो एयर कूलर के नीचे लगे होते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मान लीजिए आप बड़ा वाटर टैंक वाला एयर कूलर ले रहे हैं, जैसे अस्सी लीटर या सौ लीटर वाला, उसमें एक बार पानी भर गया तो आप उसको मूव नहीं कर पाएंगे। ऐसे में कैस्टर व्हील्स होते हैं तो वो ईजिली मूव कर पाते हैं आप उनको। तो ये आपको ध्यान में रखना होता है। और इसके बाद आपको ध्यान में रखनी है हाइट, एयर कूलर की हाइट। और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैंने अभी शुरू में जो आपको टाइप्स बताए थे तो उस टाइप्स के हिसाब से मैं बता दूं, जो डेजर्ट एयर कूलर होता है वो लगभग चार फीट या पाँच फीट की हाइट के आपको मिल जाएंगे। इसके बाद जो टावर एयर कूलर्स होते हैं उसमें छोटे साइज के भी आते हैं, दो ढाई फीट के भी, और थोड़े लंबे भी आते हैं पाँच फीट के आसपास हाइट के भी। और जो विंडो एयर कूलर्स हैं उनमें तो कुछ हाइट होती ही नहीं है, वो तो काफ़ी छोटे होते हैं, उनके लिए तो आपको ट्रॉली लेनी होती है। अब आपको कौन सा चाहिए वो डिपेंड करता है कि आप किस पर्पज़ के लिए ले रहे हैं। क्या आप ऐसे किसी काम के लिए ले रहे हैं जहां पर आप नीचे बैठ रहे हैं तो आप विंडो एयर कूलर कंसीडर कर सकते हैं। अगर आप ऐसे किसी काम के लिए ले रहे हैं जहां पर आपको थोड़ा ऊंची हाइट पर हवा चाहिए तो आप टावर एयर कूलर कंसीडर कर सकते हैं। तो हाइट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जितने भी एयर कूलर्स अगर आप ऑनलाइन देखेंगे तो ऑनलाइन आपको हाइट का अंदाज़ा नहीं लग पाएगा। मैंने काफ़ी सारे ऐसे एयर कूलर्स देखे हैं जो ऑनलाइन देखने में टावर एयर कूलर्स उनको बोला जाता है और उनकी जो इमेज डाली जाती है वो दिखने में ऐसी लगती है कि हाँ काफ़ी लंबे हैं, लेकिन जब वो लोगों ने ऑर्डर करे तो उन्होंने ठीक से डायमेंशन चेक नहीं करा था। जब उनके घर पर आए तब उन्होंने कहा कि यार ये टावर एयर कूलर तो है लेकिन इसकी हाइट तो ढाई फीट ही है, ये तो कोई ज़्यादा लंबा नहीं है। तो ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा आपको ध्यान में रखनी है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इनके अलावा भी थोड़े पॉइंट्स हैं जो अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। मार्केट में काफ़ी सारे एयर कूलर्स हैं ऐसे जिनमें आजकल आपको डस्ट फिल्टर देखने को मिलता है। उसमें कुछ नहीं होता, उनका जो वो honeycomb होता है उसके पीछे एक फिल्टर टाइप का लगा देते हैं जिसमें वो कहते हैं कि इसकी वजह से जो डस्ट है वो अंदर नहीं आती। तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। मुझे इसका कोई ज़्यादा यूज़ लगता नहीं, लेकिन अगर आप लोग कंसीडर करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद शॉक प्रूफ बॉडी उस एयर कूलर की है या नहीं, ये आपको देखनी होती है। जो पहले मेटल बॉडी वाले आते थे, स्टील बॉडी वाले आते थे, उनमें शॉक लग सकता था, लेकिन आजकल जो प्लास्टिक बॉडी वाले आते हैं उनमें शॉक नहीं लगता, लेकिन फिर भी आप एक बार कंसीडर कीजिए।
इसके अलावा आप ये भी देख सकते हैं कि आपके Air Cooler में आपको रिमोट मिल रहा है या नहीं, तो रिमोट काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप कंसीडर करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन Air Cooler में रिमोट की ऐसी कोई ज़रूरत पड़ती नहीं है। और इसके अलावा लास्ट में आप नॉइज़ लेवल देख सकते हैं कि उस Air Cooler का नॉइज़ लेवल कितना है। वैसे तो जो भी एयर कूलर्स मार्केट में अवेलेबल हैं वो थोड़ी बहुत आवाज़ करते ही हैं, लेकिन फिर भी आप एक बार ऑफलाइन अगर किसी शोरूम में जाके चेक कर रहे हैं तो अच्छे से देख लीजिए कि वो कूलर ज़्यादा आवाज़ तो नहीं करता। तो अब जबकि आपको ये सारे पॉइंट्स अच्छे से पता चल गए हैं तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, कुछ मॉडल्स आपको दिखाता हूँ, उनके प्राइस बताता हूँ और उनके फीचर्स क्या क्या हैं वो भी हम देखते हैं। तो इस वीडियो में जितने भी प्रोडक्ट मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं ये सारे प्रोडक्ट Amazon पर अवेलेबल हैं और मैंने जब इन प्रोडक्ट्स के प्राइस कंपेयर करे थे अलग अलग वेबसाइट पर तो Amazon पर सबसे कम प्राइस था। तो इन सारे प्रोडक्ट्स का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। अगर आपको कोई भी मॉडल चेकआउट करना है अपनी तरफ से तो आप लिंक पर क्लिक कीजिए, Amazon पर जाइए, आप इन प्रोडक्ट्स के फीचर्स भी चेकआउट कर सकते हैं, लेटेस्ट प्राइस भी चेकआउट कर सकते हैं, कस्टमर्स के रिव्यूज भी चेकआउट कर सकते हैं और अगर आप खरीदना चाहते हैं तो ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। तो हमारी इस लिस्ट में नंबर वन पोजीशन पर मैंने रखा है क्रॉम्पटन ब्रांड का Crompton Ozone desert air cooler. इसका जो करंट प्राइस है वो 9500 से लेकर 10500 के बीच में ये पड़ेगा। इसकी जो हाइट है वो अराउंड चार फीट के आसपास रहती है, क्योंकि ये डेजर्ट Air Cooler है तो ये बड़े साइज को कवर करता है। वाटर टैंक कैपेसिटी की मैं बात करूं तो पिछहत्तर लीटर का इसका वाटर टैंक है, लेकिन इसके दूसरे मॉडल्स भी मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे आपको पचपन लीटर वाला भी मिल जाएगा, अट्ठासी लीटर वाला भी मिल जाएगा, लेकिन इनमें प्राइस गैप कितना आएगा तो प्राइस गैप पाँच सौ या हज़ार रुपये का ही है। तो आप देख लीजिए, अगर आपको पिछहत्तर लीटर वाला दस हज़ार रुपये का मिल रहा है तो पचपन लीटर वाला आपको साढ़े नौ हज़ार का मिल जाएगा और इससे बड़ा जो अट्ठासी लीटर वाला है वो आपको साढ़े दस हज़ार का मिल जाएगा। तो आप देखिए पाँच सौ और हज़ार रुपये के बीच में गैप है और उसमें आप कितने लीटर का लेना चाहते हैं वो आप कंसीडर कीजिए। इसकी अगर मैं एयर डिलीवरी की बात करूं तो वो है 4200 C M H. C M H का मतलब होता है क्यूबिक मीटर पर आवर। तो ये एयर डिलीवरी नापने का तरीका है। तो इसकी जो एयर डिलीवरी है वो है 4200, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। अगर मैं आपको इसको नॉर्मल लैंग्वेज में समझाऊं तो आप कहेंगे कि इसकी एयर थ्रो कितनी है, मतलब कितनी दूरी तक ये हवा दे सकता है। तो 52 फीट का इसका एयर थ्रो है, यानी कि जहां पर आपने इसको रख रखा है वहां से बावन फीट की दूरी तक इसकी हवा आपको मिल जाएगी। honeycomb pads का इसमें यूज़ हुआ है, वर्टिकल ऑटो स्विंग फीचर इसमें आपको मिल जाता है। पावर कंजम्पशन की अगर मैं बात करूं तो 190 वाट्स की ये पावर कंज्यूम करता है और ये इन्वर्टर कंपैटिबल है। अगर आपको 190 वाट्स पता करना है कितना होता है तो मैं आपको बता दूं, आपके घर की छत पर जो एक सीलिंग फैन लग रहा है वो 70 से 75 वाट का होता है। तो लगभग तीन सीलिंग फैन के जितना पावर कंजम्पशन अकेला ये Air Cooler करता है, लेकिन बदले में आपको ठंडी हवा मिल जाती है। इसमें ऑटोफिल का फीचर आपको मिलता है। ऑटोफिल का मतलब होता है कि इसके बैक साइड में एक वाटर इनलेट लगा हुआ है जिसमें आपको पाइप कनेक्ट करके आप छोड़ सकते हैं और जब भी आपको इसमें पानी भरना है तो आप टैप ऑन कीजिए और उस पाइप की मदद से पानी अपने आप फिल हो जाएगा। इसमें एक लार्ज वाटर इनलेट भी आपको मिल जाता है और आइस चेम्बर भी मिल जाता है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर ज़्यादा तेज़ी से आपको इसमें पानी भरना है तो एक लार्ज वाटर इनलेट मिल जाता है, वहाँ से आप ज़्यादा मात्रा में पानी भर सकते हैं। आइस चेम्बर है जिसमें आप आइस डाल सकते हैं और वो धीरे धीरे सारा पानी आपका ठंडा कर देगी। इसके अलावा वाटर लेवल इंडिकेटर भी आपको मिल जाता है और कैस्टर व्हील्स भी मिल जाते हैं इसको ईजिली मूव करने के लिए।
एक साल की इस पर वारंटी मिल जाती है। अब देखिए इसमें इतने सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं और ये डेजर्ट Air Cooler है, इस वजह से इसका प्राइस भी ज़्यादा है, लेकिन यही इसका रीज़न था कि मैंने इसको फर्स्ट पोजीशन पर रखा है क्योंकि इसमें फीचर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। नंबर टू पोजीशन पर मैंने रखा है Bajaj P X ninety seven torque का छत्तीस लीटर का Personal Air Cooler. तो ये Personal Air Cooler है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये ना तो टावर Air Cooler है ना ये विंडो Air Cooler है, ये एक डेजर्ट Air Cooler ही आप इसको बोल सकते हैं, लेकिन काफ़ी छोटे साइज में। पिछले वाला मॉडल जो आपने देखा था वो एक डेजर्ट Air Cooler था, पिछहत्तर लीटर की उसकी टैंक कैपेसिटी थी, इसकी छत्तीस लीटर की टैंक कैपेसिटी है। इसमें एक पुराना मॉडल भी आता था लेकिन उसमें वाटर लेवल इंडिकेटर नहीं मिलता था, इसमें वाटर लेवल इंडिकेटर आपको मिल जाता है। प्राइस की बात करूं तो छह हज़ार से छह हज़ार पाँच सौ रुपये के बीच में इसकी प्राइस रेंज है। हाइट की अगर बात करूं तो 2.7 फीट के आसपास इसकी हाइट आपको मिलती है। एयर डिलीवरी की बात करूं तो 1500 सी एम एच की एयर डिलीवरी ये मिलती है, यानी कि लगभग 30 फीट की दूरी तक ये आपको हवा प्रोवाइड कर देगा। तो मैंने जैसा कि अभी आपको समझाया, ये एक तरीके से डेजर्ट Air Cooler ही है लेकिन छोटे साइज में है, तो आप इसको Personal Air Cooler कह सकते हैं और ये बड़े एरिया के लिए नहीं होता। honeycomb pads इसमें आपको मिल जाते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। वर्टिकल ऑटो स्विंग फीचर आपको मिल जाता है। पावर कंजम्पशन की बात करूं तो 100 वॉट ये कंज्यूम करता है, जो कि लगभग आधी हो जाती है पिछले मॉडल के मुकाबले, वो डेजर्ट Air Cooler था। ये भी इन्वर्टर कंपेटेबल है और इसमें भी वाटर लेवल इंडिकेटर आपको मिल जाता है। कैस्टर व्हील्स आपको मिल जाएंगे और एक साल की वारंटी इस पर भी आपको मिल जाएगी। नंबर थर्ड पोजीशन पर मैंने रखा है Symphony diet 35T personal tower air cooler. इसके नाम से आपको पता लग रहा है कि ये एक टावर Air Cooler है और इसमें आई प्योर टेक्नोलॉजी का यूज़ हुआ है, ऐसा सिम्फनी कहता है। सिम्फनी का मानना है कि इसमें उन्होंने मल्टीपल लेयर्स लगाई हैं जिसमें डस्ट पार्टिकल्स को भी रोका जा सकता है, स्मेल को भी रोका जा सकता है, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि ये सारी चीज़ें बेकार हैं। ओवर द टाइम जब आप Air Cooler को यूज़ करते रहेंगे तो इन सारी चीज़ों से आपको जूझना ही पड़ेगा। इस Air Cooler के प्राइस रेंज की अगर मैं बात करूं तो 7500 से लेके 8000 रुपीज़ के बीच में इसकी प्राइस रेंज है और इसकी हाइट जो है वो 3.7 फीट यानी कि लगभग पौने चार फीट के आसपास इसकी हाइट है, आप ऐसा कह सकते हैं। वाटर टैंक कैपेसिटी की मैं बात करूं तो 35 लीटर की कैपेसिटी इसमें आपको मिल जाती है। इसके दूसरे मॉडल्स भी मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे कि एक 12 लीटर वाला मॉडल भी अवेलेबल है, लेकिन उसकी हाइट काफ़ी कम है और उसके रिव्यूज़ जब मैंने ऑनलाइन चेक करे थे तो लोग उसमें काफ़ी नेगेटिव रिव्यूज़ दे रहे थे क्योंकि हाइट का उनको ऑनलाइन पता नहीं लग पाया और जब उन्होंने ऑर्डर किया उनके सामने आया तब उनको समझ में आया कि यार इसकी हाइट तो काफ़ी ज़्यादा कम है। तो अगर आप ठीक हाइट वाला लेना चाहते हैं तो आप ये वाला मॉडल कंसीडर कर सकते हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें आपको honeycomb pads मिल जाते हैं और एक चीज़ आपको बता दूं, ये ब्लोअर टाइप Air Cooler है। जो ब्लोअर टाइप Air Cooler होते हैं उसमें एक तरफ ही आपको पैड मिलते हैं। नॉर्मल आपने जो एयर कूलर्स देखे हैं उसमें तीन तरफ पैड्स होते हैं, चाहे वुड वूल हो चाहे honeycomb कूलिंग पैड हो, लेकिन वो कूलिंग पैड तीन तरफ होते हैं, लेकिन इस वाले में सिर्फ एक तरफ आपको मिलेगा, बाकी की जो दो साइड्स हैं वो कवर्ड हैं। इसमें वर्टिकल ऑटो स्विंग फीचर आपको मिल जाता है। पावर कंजम्पशन की मैं बात करूँ तो 170 वॉट की पावर ये कंज्यूम करता है। इन्वर्टर कंपेटेबल है ये भी, यानी कि इन्वर्टर पर चल जाता है। वाटर लेवल इंडिकेटर इसमें भी आपको मिल जाता है। कैस्टर व्हील्स मिल जाएंगे, ईजिली आप इसको मूव कर सकते हैं और एक साल की वारंटी मिल जाती है। नंबर फोर्थ पोजीशन पे हमारी लिस्ट में है Havells Kalt personal air cooler. इसके अगर मैं प्राइस रेंज की बात करूं तो वो 5500 से लेकर 6000 रुपीज़ के बीच में पड़ेगा। हाइट की अगर मैं बात करूं तो इसकी हाइट काफ़ी कम है, 2.5 फीट की इसकी हाइट है। वाटर टैंक कैपेसिटी इसकी 24 लीटर है। एयर डिलीवरी की बात करूं तो 800 सी एम एच की इसकी एयर डिलीवरी है। honeycomb पैड्स का इसमें यूज़ हुआ है। तो आजकल मार्केट में जितने भी आप देखेंगे नए नए एयर कूलर्स हैं उन सब में लगभग honeycomb पैड्स का ही यूज़ होता है। पुराने वाले जो वुड वुड वाले थे वो आजकल बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। वर्टिकल ऑटो स्विंग का फीचर इसमें आपको मिल जाता है। पावर कंजम्पशन की बात करूं तो 90 वॉट पावर ये कंज्यूम करता है, तो काफ़ी कम पावर ये कंज्यूम करता है बाकी दूसरे मॉडल्स जो इस लिस्ट में मैंने आपको दिखाए हैं उनके मुकाबले। इन्वर्टर कंपैटिबल है, वाटर लेवल इंडिकेटर मिल जाता है, कास्टर व्हील्स इसमें आपको मिल जाएंगे और एक साल की वारंटी मिल जाती है। नंबर फिफ्थ आज की इस लास्ट पोजीशन पे हमारी लिस्ट में है हैवेल्स ब्रांड का again Brina window air cooler. तो अगर आप देखेंगे मैंने इस लिस्ट में अलग अलग टाइप के एयर कूलर्स आपको दिखाए हैं। मैंने डेजर्ट एयर कूलर भी आपको दिखाया, टॉवर एयर कूलर भी आपको दिखाया, जो नॉर्मल Personal Air Cooler होता है जो डेजर्ट एयर कूलर जैसा ही होता है दिखने में लेकिन छोटे साइज़ का होता है वो भी दिखाया, और लास्ट में ये विंडो एयर कूलर मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसकी इमेज आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, आप आराम से देख सकते हैं कि ये छोटा सा एयर कूलर होता है, इसके लिए आपको ट्रॉली अलग से खरीदनी पड़ेगी। इसकी जो प्राइस है वो है 6500 से लेके 7000 रुपीज़ के लिए। हाइट की बात करूं तो मात्र 1.8 फीट की इसकी हाइट है और 50 लीटर की वाटर टैंक की कैपेसिटी है। एयर डिलीवरी की बात करूं तो 2000 सी एम एच की इसकी एयर डिलीवरी है। इसमें आपको वुड वूल कूलिंग पैड्स मिलते हैं, इसमें आपको honeycomb वाले नहीं मिलते। मेरे से पूछेंगे आप अच्छे कौन से हैं तो मैंने आपको शुरू में समझाया था honeycomb कूलिंग पैड्स जो होते हैं वो बढ़िया होते हैं, वुड वूल वाले आपको काफ़ी सस्ते पड़ते हैं लेकिन ये बढ़िया नहीं होते। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइस के हिसाब से अगर आपको सही लग रहा है ये मॉडल तो आप कंसीडर कर सकते हैं। मेरा काम था आपको जानकारी देना, इसलिए एक मॉडल मैंने वुड वूल वाला भी आपको दिखाया है। वर्टिकल ऑटो स्विंग का फीचर इसमें भी आपको मिल जाता है। पावर कंजम्पशन की बात करूं तो ये पावर भी काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है, 230 वॉट की ये पावर कंज्यूम कर रहा है, जो कि मेरा मानना है कि आप इस मॉडल को इग्नोर ही कीजिए। ये सिर्फ मैंने लिस्ट में रखा है ताकि मैं आपको दिखा सकूं किस तरीके से अलग-अलग मॉडल्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं, और अगर आप ठीक से नहीं पता करके जाएंगे तो एक बेकार मॉडल ले आएंगे। इसमें वुड वूल कूलिंग पैड आपको मिल रहे हैं और पावर कंजम्पशन भी काफ़ी ज़्यादा हाई है। बाकी ये मॉडल भी इन्वर्टर कंपैटिबल है, ऑटोफिल फीचर इसमें भी आपको मिल जाता है, आइस चेम्बर आपको इसमें मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बीच के अभी जो कुछ मॉडल्स मैंने आपको दिखाए थे उनमें ये सारे फीचर्स आपको नहीं मिल रहे थे। जो सबसे पहले वाला मॉडल मैंने आपको दिखाया था डेजर्ट एयर कूलर का, उसमें ये सारे फीचर्स थे। वाटर लेवल इंडिकेटर आपको मिल जाता है और एक साल की वारंटी भी आपको मिल जाएगी। अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है। आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि यार डिफरेंट टाइप्स के एयर कूलर्स बता दिए, प्राइस बता दिया, बाइंग पॉइंटर्स बता दिया, अब क्या बच गया? लेकिन अभी भी चार पॉइंट ऐसे बच रहे हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ इनको देख के जाइएगा, एक आप बढ़िया कूलर ले पाएंगे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। सबसे पहला पॉइंट, आप में से कुछ लोग पूछेंगे कहाँ से खरीदें, ऑनलाइन खरीदें या ऑफलाइन खरीदें। तो मैं आपको पिछले साल का अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। पिछले साल मुझे जब Air Cooler चाहिए था तो मैं अपने घर के पास एक शोरूम में गया, एक मॉडल मैंने पसंद किया, उसका जो प्राइस था वो था थर्टीन थाउजेंड रुपीज़। लेकिन वहाँ पर उसको परचेज करने से पहले मैंने सोचा ऑनलाइन भी चेक कर लेते हैं। ऑनलाइन सेम मॉडल मुझे Amazon और फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पर दस हज़ार रुपये के आसपास पड़ रहा था, कुछ कार्ड ऑफर्स चल रहे थे उनको लगाने के बाद। तो वो मॉडल मैंने ऑनलाइन मंगाया जहाँ पर मेरे को तीन हज़ार रुपये की सेविंग हुई। अब ऐसा नहीं है कि वो ऑनलाइन आया है तो ट्रांसपोर्टेशन में कुछ दिक्कत हुई होगी, टूट फूट हुई होगी, अच्छे से पैक होकर आया था, बस उसके कास्टर व्हील्स अलग से आए थे जो मैंने नीचे से कनेक्ट करे और वो बढ़िया तरीके से चल गया। तो जहाँ से भी आपको प्राइस काफ़ी कम मिल रहा है वहाँ से आप ऑर्डर कीजिए, चाहे वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन। दूसरी चीज़, जहाँ पर आप Air Cooler यूज़ कर रहे हैं वहाँ पर प्रॉपर वेंटिलेशन होना चाहिए। एसी में क्या होता है, जब आप एसी चलाते हैं तो आपको वो रूम चारों तरफ से बंद रखना होता है, लेकिन Air Cooler में वहाँ पर दो आउटलेट होने चाहिए उस रूम में। एक जगह जहाँ पर आप कूलर रखेंगे वहाँ से हवा अंदर जाएगी और दूसरी तरफ कोई विंडो या डोर डेफिनेटली होना चाहिए, क्योंकि वो हवा का जो फ्लो है वो पूरा बना रहना चाहिए। फ्रेश हवा अंदर आएगी और जो पुरानी हवा है वो बाहर जाएगी, तभी आपका रूम कूल हो पाएगा। प्रॉपर वेंटिलेशन होनी चाहिए। तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये कि जहाँ पर भी आपका कूलर रखा हुआ है वहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े, क्योंकि अगर डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगी तो उससे क्या होगा, सबसे पहले आपके कूलर की जो बॉडी है वो ख़राब हो जाएगी। दूसरा, जो आपका वाटर टैंक है, मान लीजिए सौ लीटर का वाटर टैंक का Air Cooler भी आप ले रहे हैं और मान लीजिए वो छः घंटे चलना था, अगर डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगी तो वो छः घंटे नहीं तीन घंटे ही चल पाएगा। इसके अलावा वो पानी भी टैंक के अंदर पड़ा पड़ा गर्म हो जाएगा, तो आप कह सकते हैं कि ठंडी हवा तो आपको नहीं मिलनी, उल्टा गर्म हवा आपको मिलेगी जिसका कोई फ़ायदा नहीं है, आप फालतू में अपनी बिजली ही फूक रहे हैं। तो डायरेक्ट सनलाइट आपके Air Cooler पर कभी नहीं पड़नी चाहिए। और लास्ट पॉइंट, हमेशा अपने Air Cooler के अंदर जो पानी है उसको तीन से चार दिन के अंदर चेंज कर दीजिए। ऐसा क्यों? क्योंकि आपने मच्छरों का नाम सुना होगा, मलेरिया, डेंगू, इनको साफ पानी पसंद होता है और ऐसा साफ पानी जो काफ़ी टाइम से रुका हुआ हो। ऐसे में क्या होता है, मान लीजिए कुछ दिनों तक बारिश पड़ी आपके एरिया में आसपास, तो हम में से ज़्यादातर लोग कूलर का जो आ, पानी वाला पार्ट है, पंप वाला पार्ट है, उसको ऑफ कर देते हैं और नॉर्मल फैन को चलाते हैं और पानी को कूलर से नहीं निकालते। तो क्या हुआ, वो पानी साफ पानी है और काफ़ी दिनों से एक जगह पर रुका हुआ है, तो ऐसे में मॉस्किटो ब्रीड करते हैं उस पानी में और मलेरिया और डेंगू ऐसे ही पानी में होता है। तो हमेशा तीन से चार दिन में अपने Air Cooler का जो पानी है उसको निकाल दीजिए, उसका जो कूलिंग पैड है उनको अच्छे से साफ कीजिए, तो आपको स्मेल भी नहीं आएगी कोई ऐसी गंदी सी और बढ़िया तरीके से आपका कूलर चलेगा। तो ये छोटी सी वीडियो मैं बनाना चाह रहा था, लेकिन जब मैं इन्फॉर्मेशन देने पर आता हूँ तो वो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाती है। एंड I hope आप लोगों को ये सारी वीडियोस पसंद आती होंगी। सीलिंग फ़ैन वाली वीडियोस पे आप लोगों ने जो प्यार दिखाया काफ़ी बढ़िया लगा। अगर ये वीडियो भी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करने की कोशिश कीजिए, तभी ऐसी और वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए बना पाऊँगा। बाकी आपके कुछ सवाल हैं इस टॉपिक से रिलेटेड तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछिए। अगर कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी दीजिए, मैं कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब देने की। Thank you for watching the video. Goodbye.